कि दोस्तों गुड मॉर्निंग और आज अपन नंबर सिस्टम के दूसरे पार्ट में बात करेंगे रूस अब डिविजबिल्टी के तो जो अपना टॉपिक है वो टॉपिक नंबर दो के रूज के और डिविजबिल्टी भीवाज्ता के नियम कहाएंगी इसको वीजबिल्टी को भीवाज़िता के नियम इसमें बहुत एप्पॉर्टन टॉपिक है आपके किलेशिन को फास्ट करने के लिए और इसके माद्यम से आपकी कलेशिन बहुत अच्छी हो जाएगी इस वीडियो के माद्यम से क्योंकि मैंने आपको कल इसमें जो जो चीजे यूज होने वाली यह लगवग उसका पहला concept आपको पहली वाली वीडियो बताया है काफी बेसिक वीडियो बनाई थी मैंने पहली वाली तो आइटिंक आपको उमेद करता हूं कि इस वीडियो को देखने से पहले वाली वीडियो पूरी देखें मेरी कोई भी वीडियो देखने के लिए आपको कोई के बंद नहीं करना उसको पूरा देखना है क्योंकि पूरा देखेंगे मैं गारंटी लेता हूं आपको मैत का कुछ भी ना तो फिर भी आप अच्छे से अच्छा competition fight out कर जाओगे क कुछ दिनों के बाद तो topic two में rules of divisibility देखते हैं और इसमें पहला नियम देखते हैं divisibility का मतलब विभाजता का नियम मैंने पहले हिंदी में बता के रखा है सारे topic हो को तो आप पहला वीडियो देख ले और इसका link हमाने description में मिल जाएगा ओके तो दोस्तों शुरू करते है rules of divisibility तो सबसे पहले rules of divisibility में अपन देखते हैं दोस्तों विभाजता का नियम के दोस्तों दिखते हैं पता कैसे चलेगा कि कोई जो संख्या दी हुई है वो कैसे पता चलेगी कि ये दोस्तों विभाजत है या नहीं उसके लिए हमने मैंने बताया हुआ है कुछ रूज जिन संख्याओं के अंद में जिन संख्याओं के अंद में क्या मिले दोस्तों जिन संख्याओं के अंद में आपको कोई भी संख्या कोई भी संख्या अब संख्या क्या होगी यह तो आपको 0 मिल जाए यह आपको 2 मिल जाए यह 4 मिल जाए 2468 अगर यह संख्याओं मिलती है जिन संख्याओं के अंद में वो क्या होगी तो से बिवाजित होगी वो दो से पूर्टे बिवाजित होगी एक्जाम्पिल देखते हैं जैसे मैंने संख्याओं को लिखा 121024 लिखा अब च locking करने यह दा participating दो जिवाजित है तो यह से लास्ट में की हैस की लास्ट में इसके और यह चार और इस संक्याओं के लास्ट में चार है और हमने रूल में लिखा है कि जन संख्याओं के अंत में 0 2 4 6 8 मिलता है वह 2 से पूर्ट का बादित होती है तो कैसे करेंगा दो का भाग देंगे 1024 में वह 2 510 अंको तारेंगे 2 का 2 1 मिऊंचिता रेंगे कटने लुए चार का दो सारी संख्या लिख सकते हैं एक्जाम्फिल में या चेक करेंगे कि यह विवाजत हो रही ही या नहीं वन टू थिरी फॉर फाइब सिक्स शेवन एट नाइन जीरो लब किसी भी संख्या को आप लेखें लास्ट में अगर यह चार पांस डिजिट हैं तो संख्या का दूसे पूर्त्या विवाजत होगी आइठेंक दूसे विवाजता का नियम क्लियर होगा होगा Thats Ö तीन से देखेंगे, तीन से विवाजता का नियम, तो अब तीन से विवाजता का क्या नियम होगा, कि जिन संख्याओं के अंकों का योग, जो संख्यादी रहेगी आपको, जिन संख्याओं के अंकों का योग, तीन से विवाजता क्या नियम होग, तीन से उड़ता के अंकों का योग, वो संख्या तिन से पूर्ण विभाज होगी समझ में आया दोस्तों नहीं एक एक्जामपल लेते हैं जैसे मैंने लिया 1,2,3,6,9 तो अब इस संख्या को चेक करते हैं यह 3 से विभाजत है की नहीं मैंने आप रूल्स में क्या लिखा है जिन संख्याओं के अंकों का योग इसमें अंक कौन कौन से हैं मैंने पहले वीडियों बता रख आपको अंक क्या होते हैं 1,2,3,6,9 यह इसमें पांच अंक हैं तो इनमें अंकों का योग क्या होगा अंकों का योग और नीचे क्या लिखा फिर मैंने तीन से पूर्टे विवाजित होगा तो इतनी बड़ी संख्याओं को तीन से भाग देने की जिरूत नहीं है इसका सॉर्ट कट है यह अंकों का योग निकाल लो आप तो अंक क्या है 1,2,3,6,9 तो कितना होगा टोटल 9,1,10,10,16,16,16,18,21 यह इसे जोड़ लो 1,2,3,3,6,6,12,12,21 और 21 आपको पता है कि 3 से विवाजित है भाग देके देख लेते हैं आपन 21 में तो सादवार में पूरा का पूरा कड़े आएगा जैसे तो आपको क्लियर हो गया होगा इतनी बड़ी संख्या को तीन से भाग देने की जुरूत नहीं थी हमें पता चल गया कि इस संख्या के अंकों का योग 21 है और 21,3 से पूरतया विवाजित होता है क्योंकि तीन के चल गए कि यह वाली संख्या तीन से विवाजित है और यकीन ना हो तो आप ऐसे चेक कर सकते हैं जैसे मैने उपर करके दिखाया है और एक्जाम्प्ल ले लेते हैं जो की आपको करना है प्रक्टिस एक संख्या ये है आपकी एक दो तिन जिरो छे नो जिरो इसको एक आई दाय में पढ़ लेंगे आप दूसरी संख्या है इसका है इसको और बढ़ा करने लो और बढ़ी करने की लोर बढ़ी कर लो ये तो संख्या है इसमें आप चेक करेंगे इस एक करेंगे ये सार्ट कर स्वर्मूला कीजा इसकी एक क् visionary क् दूसर्ट रक है चेक करने की, तो इस सॉल्टिक के एकसाब से आप ऐसे चेक कर सकते हैं, 21-23 से विवाजित है, इसलिए ये संख्या 3 से विवाजित होगी, और मैंने ये संख्यां देती हैं आपको एक्जामपल में, आपको चेक करना ये 3 से विवाजित है या नहीं, I think दोनों 3 से विवाजित हैं आप चेक करेंगे होती हैं कि नहीं और इसके बाद अगर नहीं होती है तो मेरे को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे और कमेंट में ये भी बताएं कि आपको किस चीज की जरूरत है, क्या चीज समझ में आ रही है, क्या निक समझ में आ रही है और आप क्या चाहते हैं मुझसे, क्या है, तिन से विवाजन हो गया, चार से विवाजन हो गया, तिन से देख लेते हैं चार से विभाजता का नियम देखते हैं और विभाजता मैं डिविजबिल्टी बोलते हैं इसको चार से वाजन गनियम यने की किसी संख्या के अंतिम दो अंग चार से विभाजित होंगे तो वो संख्या पूर्तिया चार से विभाजित होगी तो वो संख्या चार से पूर्तिया विभाजित होगी ओके चेक करते हैं एक्जाम्पिल से लास्ट के दो अंग का मतलब क्या हो गया एकाई और दाही लास्ट के दो अंग का मतलब क्या है एकाई और दाही एकाई और दाही के अंग का योग दो से चार से पूर्तिया बेवाजित होना चाहिए जैसे एक्जाम्पिल लेते हैं आ bulb 104847 के जीरो ले लो जीरो लेना है चलो जीरो ले ल्यक्तम अब इस संख्यवा से देखना है चेक करना विवाजित है की नहीं ही तो मैंने क्या बताया लास्ट के दो अंग है चैक करने केब वह चार से बाज़ाण बूपनी ठान आएगा है सेश कंदा यहीं है से सथ वह बचेगा क्या नहीं बचेगा इसलिए संख्या चार से विभाजित है उके संज में आई बात अभी नहीं है चलिए एक एक एक्जम्पल और देख लेते हैं तो इसमें लास्ट में कौन सा नमबर है लास्ट दो डिजिट कौन से है थिरी और टू तो चेक करते हैं क्या थर्टी टू चार से विभाजित है यह अपन चेक करते हैं तो क्लियर है चार के ही टेविल में आता है थर्टी डू एट टाइम में यानि चार वड़ी बत्तिस यानि आड़ वार में बत्तिस पूरतया विभाजित हो जाएगी तो हाँ अंसर क्या आया यानि आड़ वार में बत्तिस चार से पूरतया विभाजित है अंसर हाँ है इसलिए इसलिए जो संख्या है वन टू थरी फोर थरी टू वो चार से विभाजित होगी चलो इसको मैं विभाजित करके दिखाता हूँ चार का भाग देते हैं अपन वन टू थरी फोर थरी टू में तो अब मैं यहां पर चारती बारा थरी भाग नहीं जा रहा है यहां पर जिरो लेंगे एक अंक उतार लेंगे चारवटी बत्तिस सब्ट्रेक्ट करेंगे दो बचेगा और फिर तीन आएगा चार पंचे बीस बटाएंगे तीन बचेगा अंक को तारेंगे दो का चारवटी बत्तिस सब्ट्रेक्ट कर दो कुछ भी नहीं बचा तो किलियर हो गया ना कि किसी संख्या के अंतिम दो अंक यदि चार से विवाजित है तो संख्या चार से पूर्णता विवाजित होगी ओके आई होग किलियर हो गया होगा पांची से विवाजिता गनी हम देखते हैं जिस संख्या के अंत में पांच से विवाजित के लिए है जिस संख्या के अंत में दो डिजिट मिल जाएं कौन से दो जीरो या पांच जीरो या पांच आएंगे वो पांच से विवाजित होगी वो संख्या पांच से विवाजित होगी उके तो एक्जम्पल देख लेते हैं इसका जैसे यह है तो इसके लास्ट में जीरो है इसलिए यह संख्या में पांच का पूरा पूरा भाग जाएगा इस संख्या के लास्ट में पांच है इसलिए पूरा पूरा भाग जागा इसके लास्ट में जीरो है और इसके लास्ट में पांच है तो यही फॉर्मूला है यही फॉर्मूला है कि जो जिस संख्या के लास्ट में जीरो है और जिस संख्या के लास्ट में पांच है वो संख्या हाँ से पूरा भाज़त होगी अगर यह कहन नहीं है तो आप पांच का भाग देके देख सकते हैं आई होप क्लियर हो गया होगा दो के विवाजिता गनियम क्लियर हो गया कि जिस संख्या के अंते में 0, 2, 4, 6, 8 मिलेगा वो संख्या 2 से पूर्टे विवाजित होगी 3 से जिन संख्या के अंको का योग 3 से विवाजित है वो संख्या 3 से विवाजित होगी अब देखते हैं छैसे, डिविजबिल्टी और शिक्स, छैसे वाजन का नियम देखते हैं, जो संख्या, जो संख्या, दो और तीन, क्या, दो और तीन, दोनों से विभाजित है, दोनों से विभाजित होगी, जो संख्या, दोर तीन, दोनों से देवाज़ा होगी, वो छैसे उड़ते हैं विभाजित होगी, वो छैसे पूर दया विभाजित होगी, एक्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक है, यह संख्या ले लेते हैं, इसको चेक करना यह दो से विभाजित है या नहीं, तो दो से विभाजिता का नियम, यह इसके लास्ट में क्या है, जीरो, तो अगर लास्ट अंत में जीरो है, तो दो से विभाजित होगी, ठीक है, और अंकों का योग कितना आ रहा है, इसके, अंख्या के, अंकों का योग कितना इसके, देख लेते हैं, 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 6 प्लस 0 इक्वल, 1, 2, 3, 3, 6, 6, 12, और 12, 3 से डिविजबल है, अंकों का योग 12 है, तो, इसलिए, यह तीन से भी विभाजित है, तीन से पूर्ण बिवाजित है, अता, संख्या, कौन सी, 1, 2, 3, 6, 0, 6 से पूर्ण ते विवाजित होगी, होगी, 6 से, कम्पलिटली डिविजबल होगी है, अगर यह संख्या है, अगर लास्ट में 0 है, तो यह दो से पूर्ण बिवाजित है, इसके अंकों का यो 12 है, इसलिए, तीन से भी विवाजित है, और उपर नोट लिख रहा है, मैंने, कि जो संख्या 2 और 3 दोनों से विवाजित होगी, वो 6 से पूर्ण बिवाजित होगी, अब साथ की डिविजबिल्टी चेक करते हैं, इस डिविजबिल्टी को थोड़ा ध्यान से देखने की चुरूरत है, क्योंकि यह थोड़ा सा टेरी है, यदि कोई संख्या, इसको मैं त्योरी न लिखकर कैसे समझाता हूँ, जैसे कोई संख्या दी हुई है, मा लेजे एक्जामपिल, 1, 2, 3, 4 दिया हुआ है, ठेक है, अब इसको क्या करना है, इसका जो यूनिट प्लेस है, एकाई का अंग क्या है, इसमें एकाई ये है, दाहाई ये है, सैकडाई ये है, हजार ये है, ओके, तो एकाई का अंग है, तो इसमें रूल क्या होता है, कि पूरी संख्या से एकाई का अंग हटाना है, अगर एकाई का अंग हम हटा देंगे, तो क्या बच्चा संख्या, तो जो संख्या बचेगी, इसको गटाना होता है, इसको क्या करना है यहाँ पर, इस संख्या यहाँ आपर, जार्फ, पर है। संक्या से घटाना या इसको अभी कर दो इसको घटाना होता है तो क्या आएगा फाइनली 123-8 किता आएगा एक फोप तेरह मैं से आड़ गई कितना आएगा पाँच इतर बचेगा एक 115 वचा किके 115 में साथ से भाग दे के देखेंगे क्या डिविजबल है या नहीं तो शात एकम साथ इधर बचेचार नहीं है यह साथ से डिविजबल नहीं है अता संख्या यह साथ से पूर्टे विवा ताकि दुगना करना है और बची हुई संख्या से घटा देना है अब नी समझ में आया एक एक जेम्पल और देखते हैं इसका जैसे मैं संख्या लेता हूं 882 एक संख्या लेलो 882 तो इसमें रूल क्या है रूल है इसका नियम यह है नियम क्या है फर्स्ट स्टेप में क्या है एकाई का अंख हटाओ एकाई का अंख हटाओ ठीक है सेकंड स्टेप क्या है इसका से संख्या अलग लिखो सेश संख्या को अलग लिखकर इकाई के अंख का दुगना सेश संख्या से गटाना है प्राप्त उत्तर प्राप्त उत्तर को साथ से भाग देकर जाचना है यनी चेक करना है यह प्रिक्रिया तब तक करना है जब तक संख्या दो अंकों की ना बन जाए इसको एक्जाम्पल से समझते हैं 882 संख्या लिथी हमने लिखा इसको 882 इसका एकाई कांग क्या है दो काई कांग ठीक है तो इसको क्या करना है हटाना है इसको हटाया तो अब से संख्या को अलग लिखना है तो से कितनी वच्ची संख्या 88 से संख्या कितनी वच्ची 88 अब आगे क्या है प्राप्त से संख्या को अलग लिखकर अलग लिखने एकाई कांग का दो गुना से संख्या से घटाना है तो एकाई का अंक कितना था दो तो इसका दो गुना हमें घटाना है एकाई का अंक का दो मुल्टिप्लाई एकाई का अंक एकाई का अंक यहाँ पर दो है तो अब क्या होगा तो 88-4 तो कितना बचा 84 84 दोंकों की संख्या बन गई जब तक यहां पर दोंकों की संख्या नहीं बन दी जाएगी हम यही प्रॉसेस करते जाएंगे तेलों इस में भी स्था का भाग देखर चेक करेंगे कि साथ से विवाजित है या नहीं अब एक एक्जम्पल और देखते हैं बड़ी संख्या का ठीक है एक एक्जम्पल और देखते हैं यही केवल टफ है थोड़ा सा रूर बाकी तो बहुत इजी है सारे एक संख्या और चेक करते हैं अ करता है एक्जम्पिल देखते हैं कोई बड़ी संख्या लिखते हैं मुझे तो पता नहीं कितने विवाजित होगी या नहीं लिखते हैं 1,2,3,4,5,6,7 ठीक है 0 मालीजिए संख्या अब चेक करना साथ से यह संख्या विवाजित है या नहीं यह नहीं पूर्टया विवाजित यह जो संख्या आई है पूर्टया साथ से पूर्टया विवाजित है या नहीं यह करना है अपने ठेक है तो संख्या लिखते हैं सॉलूशन सॉलूशन में क्या लिखते हैं अपने नमबर लिखते हैं 1,2,3,4,5,6,7,0 इसमें एकाई कांग क्या है जीरो एकाई कांग क्या है इसमें जीरो से संख्या जब जीरो को हटाएंगे तो से संख्या क्या बचेगी यह वाली यह जो हिस्सा यह क्या है से संख्या ठेक है अब रूल क्या है नियम क्या है इसका से संख्या रेड दो गुड़ें एकाई का अंग यह इसका रूल है तो से संख्या क्या थी 1,2,3,4,5,6,7 1,2,3,4,5,6,7 माइनस दो गुड़ें एकाई कंख्या है यहाँ पर 0 तो क्या हो गया 2,3,4,5,6,7,0 तो फाइनली जो संख्या पराफ्ट है वहामें कितने पराफ्ट है अब इस संख्या के साथ भी बहाई करना है कि अब इसमें फिर एकाई कंख्या लेंगे 1,2,3,4,5,6,7 इसमें अब एकाई कंख्या है 7 और से संख्या क्या वजी इसमें ये तो आप साथ से विवाजता का नियम क्या कहता हमारा साथ से विवाजता का नियम जो कहता है वो आप पता है से संख्या माइनस दो गुड़ एक आई कांग तो से संख्या क्या है यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, माइनस दो गुड़ एक आई कांग कितना है यहाँ पर साथ तो करिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, माइनस 14 तो सब्स्ट्रेक्ट करिए कितना बचेगा 2, 4, 4, 3, 2, 1 अब यह संख्या मिल गई हमें इस संख्या के साथ फिर वही करना है अब यह फिर से नई संख्या बन गई हमारी तो अब इस संख्या के साथ फिर वही करेंगे किसमें का इकंग क्या है यहाँ पर यह नई संख्या बन गई यहाँ पर यह वाली नई संख्या थी अब यह नई संख्या क्या बन गई हमारी 1 2 3 4 4 2 ठीक है तो इसमें एक आइकंग क्या है 2 ठीक है मैं बार बार नहीं लिखूंगा तो एक आइकंग क्या है इसमें 2 अब क्या करना है से संख्या 1 2 3 4 4 माइनस 2 इंटू 2 तो क्या बन गया 1 2 3 4 4 माइनस 4 तो क्या है गा आंसर 1 2 3 4 यह 4 से 4 बढ़िया गए 0 तो यह कितने अंकों की हो गई फिर से यह जो संख्या प्राप्त होई यह वाली संख्या नई संख्या है ठीक है इसके साथ भी यही प्रोसेस करेंगे जो अभी अपन सबके साथ कर रहे थे तो अभी क्या है यह संख्या 1 2 3 4 0 तो नई संख्या क्या बन गई यहां पर 1 2 3 4 0 ठीक है इसके साथ भी फिर वाई प्रोसेस एकाई कंक तो यह क्या कहेगा साथ का निवेदन से संख्या तो से संख्या बची यह माइनस दो कोन एकाई कंक एकाई कंक यहां पर 0 है तो 1 2 3 4 माइनस 0 तो जो नई संख्या यहां फिर बनेगी 1 2 3 4 ठीक है यह नई संख्या है यहां पर इसके साथ फिर वही रिविजन कि इसमें जो एकाई कंक आएगा वो क्या आएगा 1 2 3 4 इसमें एकाई कंक क्या है 400 और से संख्या एक 123 तो 1 2 3 माइनस दो तो गुण एक आई कंग एक आई कंग चार तो क्या आगया 123-8 तो कितना आ गया जी तिरमेश जाड़ गई पांच और इधर 115 115 आप 115 में अपन देख सकते हैं नॉर्मली भाग तो साथ एकम साथ 4 बचेगा फ्रिया 45 हो जाएगा और 45 में भाग नहीं जाता है तो आप देख सकत है कि 115 जो प्राप्त हुई हमें संख्या वो साथ से विभाजित नहीं है साथ से विभाजित नहीं है अतहा संख्या स्टार्टिंग में हमने जो ले थी क्या ले थी हमने जो संख्या ले थी वो ले थी 1,2,3,4,5,6,7,0 1,2,3,4,5,6,7,0 संख्या साथ से विभाजित नहीं है बिभाजित नहीं होगी ठीक है अभी आपको लग रही हो को बहुत बढ़ा रूल है कुछ भी रूल लिंगा, जो संख्या है जो कुछ भी नहींका यह नहीं it जो घुड़त है आपको लगने लगए कि आह समें भाग दे सकते हैं ओके आठ से डिविजबिल्टी देख लेते हैं कि अधिविजबिल्टी ओफ एट देखते हैं अपन यहां पर मैंने एक रूल बताया था जिन संख्या के अंध के दोंग संख्या चार से विवाजित होगी इसमें भी सेम वही रूल है जिन संख्या के अंतिन तीन अंग अंतिन तीन अंग आठ से विवाजित होंगे वे संख्या आठ से पूरून त्याह बिवाजित होंगी बिवाजित होंगी एक्जाम्पल ले लेते हैं एक्जाम्पल में वन टू फाइव वन टू यह एक्जाम्पल लिए तो मैं चेक करना है क्या जो अंतिम तीन अंग है यह अंतिम तीन अंग क्या है संख्या में पाइव वन टू यह तो है अंतिम तीन अंग तो अब यह चेक करना फाइव वन टू क्या आठ से डिविजवल है तो इसमें आठ का भाग दे देंगे तो आठ पंच्यालिस आठ चंग अरतालिस ठीक है छे बार जाएगा अरतालिस संख्या मन से अरतालिस घटे का तीन बचेगा और अंग उतारेंगे दो का तो बत्यस हो जाएगी और आठ चो को बत्यस यस इस संख्या में यह संख्या में आठ से पूरते विवाजित है तो क्या यह संख्या पूरी आठ से पूरते विवाजित होगी यस कैसे मैं यहां पर division करके दिखाता हूं आपको, 8 का division करते हैं अपन, 1, 2, 5, 1, 2 में, ठीक है, तो 8, 1, 2, 8, यहां पर घटाएंगे, 4 बचे का अंकुतारेंगे, 5 का, 8 पर, 40, घटाएंगे, फिर 5, अंकुतारेंगे, 1 का, 8, 6, 48, अटाएंगे, 3 बचाएंगे, अंकुतारेंगे, 2 के, 8 को, 32, 6 क्या बचा, नहीं कुछ भी, तो आपको यह चीज किलियर हो गई होगी, कि यह हमारी जो संख्या है, वो 8 से पून्तिया बिवाजित होगी, आई हो, किलियर हो गया होगा, 9 से देख लेते हैं, 9 से बिवाजिता का नियम, ठेक है, 9 से चेक कर लेते हैं, तो सेम, अंकों का योग, यदि, यदि, अंक, यदि, संख्या के, अंकों का योग, जैनि, जो रूल 3 के लिए था, वही रूल 9 के लिए, जैनि, यदि, संख्या के, अंकों का योग, 9 से भिवाजित होगा, तो, वह संख्या, वह संख्या, 9 से, पूरते हाँ, तो, वह संख्या, 9 से, पूरते हाँ, विवाजित होगी है, एक दूसरा एक्जाम्पल देख लेते हैं, एक्जाम्पल नमबर 2, एक्जाम्पल फस्ट ही है, यह, थेोरी की बाद, यसे मैंने संख्या लिखी, वह संख्या, 9 से, वह संख्या, 9 से, यह, नहीं, तो, उसके लिए यह, यह, एक्जाम्पल देख लिख दिया, कि उसके अंकों का योग निकालना है, 9 से भाग देना है, यदि सेसफल 0 आया, तो तो पूर्टया डिविजवल है, और यदि सेसफल 0 नहीं आया, तो संख्या पूर्टया डिविजवल नहीं है, पूर्टया विभाज नहीं है, 9 से, अब 10 से विवाजता का नियम देखते है कि जिन संख्याओं के अंत में 0 केवल वही संख्याँ दस से विवाज़त होगी यानि जिस संख्या के अंत में 0 आएगा क्याएगा जीरो आएगा केवल वही संख्या दस से विवाज़त होगी और दूसरे सब्दों में ऐसा भी कह सकते हो आप कि जो संख्या दो से जो संख्या वो संख्या भी 10 से पूर्टया विवाजित होगी और अगर ऐसा याद नहीं रखना तो आप सिंपल से याद रखो जिस संख्या के अंत में 0 होगा वो 2 से तो विवाजित होती ही होती है और वो 10 से ही केवल विवाजित होगी समझ रहे हैं जिस संख्या के अंत में 0 होता है वो संक्या 10 से तो 100% पूर्ट या विवाजित होगी, 10 के अलाबा वो 2 से भी विवाजित होती है, वह 5 से भी विवाजित होती है, ओके, एक्जाम्पल मैंने देखा 1, 3, 5, 2, 4, 6, 0 तो यह संख्या भी 10 से पूर्टया विवाजित है अब लास्ट देखते हैं तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा 11 से विवाजित देख लेते हैं इसके आगे फिर देखेंगे मैं इसके थोरी नहीं देखता हूँ केवाल फॉर्मल लग देता हूँ संख्या के सम इस्थानों का योग माइनस विसम स्थानों का योग माइनस विसम स्थानों का योग एक्वल या तो आंसर जिरो आए या आंसर ग्यारा आए ठीक है या ग्यारा का कोई गुड़ाज आए या ग्यारा का कोई गुड़ज गुड़ज को कहते हैं मल्टिपल गुड़ज या आए तो वो संख्या 11 से विवाज़त होगी और नथा की स्थिति में नहीं होगी ठीक है एक्वल के माद्धिम से समझते हैं मैं या पर संख्या लगता हूँ 1 2 3 2 6 6 2 मान लिजी ये संख्या मैंने लिखी अब चेक करना ये संख्या 11 से विवाज़त है या नहीं तो संख्या की समिस्थान कौन से है पहला दूसरा वाला इस्थान सम होता है न एक तो विसम इस्थान है एकाई का इस्थान विसम होता है ठीकिन ये संख्या का विसम इस्थान है पहला इस्थान विसम दूसरा इस्थान सम इसरा इस्थान विसम चोथा इस्थान सम पाँच्वा इस्थान साथमा इस्थान, बिसम, अठमा इस्थान, सम, नौमा इस्थान, बिसम, ठीक है, तो यह हो गया, बिसम सम, बिसम सम, बिसम सम, ठीक है, अगर इस तरफ से गिनते हो, तो अभी यह बिसम है, बिसम फिर सम, बिसम फिर सम, ठीक है, तो जो रूल है, वो क्या है, सम इस्थानों का योग सम इस्थानों के अंकों का योग माइनस बिसम इस्थानों के अंकों का योग या तो 0 हो जाए या 11 हो जाए 11 का कोई multiple हो जाए तो अभ इसमें देख लेते हैं सम स्थान पर कौन-कौन से हैं 2 फिर 2 फिर 6 फिर 3 माइनस इसको देखते हैं विसम का 1 फिलस 3 फिलस 6 फिलस 2 फिलस 1 इखते है क्या हुआ दो दो चार और छे चार दस और तीन तेरा माइनस तीन एक चार छे दस दो बारा एक तेरा तो तेरा में से तेरा गए जीरो अगर आ गया जीरो तो यह जो संख्या है तो संख्या एक दो तीन दो चे चे दो तीन एक ग्यारा से पूर्टेह विभाज होगी ऐख क्लियर होगा होगा अगर आपको यकीन नहीं न तो 11 से भाग देके देख लेते हैं 12,3,2,6,6,2,3,1 तो वन टाइम जाएगा 11, फिर 1,13, फिर वन टाइम 11, फिर 2,2,22, फिर रंग उतारेंगे 6 का बागने जाए 0, फिर रंग उतारेंगे 6 का 6 6 6 फिर सब्ट्रेक्ट करेंगे ठीक है 0 आएगा फिर अंक उतारेंगे 2 का भागने जाए फिर 0 अंक उतारेंगे 3 का 2 22 सब्ट्रेक्ट करेंगे 1 अंक उतारेंगे 1 का 11 11 शेसपल क्या बचा कुछ भी नहीं तो यह संख्या इतने बार में पूर्टे विवाजित हो गई इसके आंगे का पार्ट हम नेक्स वीडियो में देखेंगे थेंक यू सो मच थेंक्स पर वाचिंग पिलीज सब्सक्राइब अवर चैनल थेंक यू थेंक यू सो मच और अधिक लाब लेने के लिए अपने दोस्तों को भी ये वीडियो सेयर करें ताकि मुझे पता चल पाए कि क्या कमी रह जाती है और हम मुझे क्या देना चीए थेंक्यो सो मच